All right, check it out guys, स्वागत है आपका Stone Techx में। आज हम बात करेंगे Xiaomi Redmi Note eleven Pro Plus के बारे में, जानेंगे इसके फुल फीचर एंड स्पेसिफिकेशन और क्या है इस मोबाइल में कुछ खास। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल की डिस्प्ले के बारे में, जिसमें six point six seven inches की एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। Aspect ratio twenty to nine होगा और screen density three hundred ninety five P P I होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की तो इस मोबाइल में Gorilla Glass five screen protection आपको देखने को मिल जाएगी। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जी पी यू के बारे में। इस मोबाइल में एंड्रॉइड इलेवन ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। Chipset MediaTek Dimensity nine hundred twenty five G होगा। और अगर बात करें इस मोबाइल के जी पी यू की तो इस मोबाइल में Mali G sixty eight M C four G P U आपको देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें एक सौ आठ, आठ और दो मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में एच डी आर का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की तो आप इस मोबाइल से फोर के और टेन एट्टी पी में नाइस क्वालिटी की फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो इस मोबाइल में सोलह मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की video quality ten eighty P होगी। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कार्ड स्लॉट की, तो कार्ड स्लॉट अभी अनस्पेसिफाइड है। इंटरनल मेमोरी एक सौ अट्ठाईस जी बी और दो सौ छप्पन जी बी के वेरिएंट में होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की तो ये मोबाइल आपको छह जी बी और आठ जी बी के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो इस मोबाइल में एक डिसेंट क्वालिटी का स्टीरियो लाउड स्पीकर आपको देखने को मिलेगा और three point five M M jack भी इस मोबाइल में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल की बैटरी के बारे में, जिसमें चार हज़ार पाँच सौ एम एच की एक L I P O battery आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस मोबाइल में एक सौ बीस वॉट की फास्ट चार्जिंग भी होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के कुछ कॉमन फीचर्स की तो इस मोबाइल में two point zero type C U S B port आपको देखने को मिलेगा। इंफ्रारेड पोर्ट और एन एफ सी का फीचर भी आपको इस मोबाइल में मिल जाएगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कलर की, तो ये मोबाइल आपको ब्लैक, ग्रीन और पर्पल कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस मोबाइल का प्राइस बाईस हज़ार दो सौ नब्बे होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के रिलीज डेट की तो ये मोबाइल थर्टीन जनवरी को रिलीज हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना इस मोबाइल का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।